नमस्कार किसान मित्रों, शिवा RDF चैनल में आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। आज का हमारा टॉपिक रहेगा हमारी पहली हार्वेस्टिंग के बारे में। वीडियो में जानेंगे कि कितना फ्रूट हार्वेस्ट किया है इस बार हमारे फील्ड से। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
तो एक ही चीज़ में खुशी मिलती है किसान भाई को, वो है पहली हार्वेस्टिंग में। तो हमारे साथ भी ऐसा ही है। हम आपको बता नहीं सकते कि कितनी खुशी मिली हमें पहली हार्वेस्टिंग में। तो हमें लग नहीं रहा था कि इतना प्रोडक्शन आएगा, लेकिन हमारी जो उम्मीद थी उससे बढ़कर प्रोडक्शन आया इस बार हमारे फील्ड में। पहले साल ही लगभग तीन बीघे में, यानी डेढ़ एकड़ से साढ़े चार से पाँच टन का प्रोडक्शन आया। अगर हम प्लांटेशन की बात करें तो लगभग चौदह मंथ बीत चुके हैं प्लांटेशन को। तो इस बार पहली हार्वेस्टिंग थी हमारी। कुछ किसान भाई जो ड्रैगन फ्रूट की खेती करते हैं तो उनमें लगभग तीन से चार साल लग जाते हैं कई कई किसान भाइयों के। तो इसकी वजह से दो ही मेन कारण है प्रोडक्शन नहीं आता। पहला कारण सबसे अहम है, वो है वैरायटी का है, और सही ढंग से वैरायटी का चयन न कर पाना, उस पर भी प्रोडक्शन का सारा का सारा महत्व रहता है। और दूसरा, कुछ किसान भाई अपने फील्ड को प्रॉपर रूप से टाइम नहीं दे पाते, तो इसी की वजह से भी कई किसान भाइयों का जो प्रोडक्ट प्रोडक्शन है वो लेट आता है। वैरायटी का सिलेक्शन अगर सही ढंग से ना हो तो फ्रूट्स की क्वालिटी आपको नहीं मिलेगी अपने फील्ड में। अगर हम प्लांटेशन की बात करें तो सितंबर में हमने प्लांटेशन की थी, यानी फर्स्ट सितंबर को हमारी प्लांटेशन कंप्लीट हुई थी प्रॉपर रूप से। कुछ किसान भाई पैसा तो इसमें बहुत इन्वेस्ट कर देते हैं, लेकिन सही रूप से इनको गाइड करने वाला नहीं होता, सही ढंग से वैरायटी का सिलेक्शन नहीं कर पाते। अगर सही रूप से गाइड करने वाला मिल भी जाए तो आपको जो प्लांट है वो उस जो वैरायटी आपको चाहिए वो वैरायटी का प्लांट आपको नहीं मिल पाएगा। ऐसे बहुत से कम लोग हैं जो आपको सही वैरायटी देंगे और बहुत ही कम नर्सरी हैं जो आपको सही प्लांट उपलब्ध करवाएंगी। कई किसान भाइयों के मन में रहती है कि जो प्लांट महंगा होता है वो ज़्यादा बढ़िया होता है और जो प्लांट सस्ता होता है उसका कोई महत्व नहीं रहता। जिसके पास प्लांट्स की कमी रहेगी वो प्लांट आपको महंगा मिलेगा उस फार्म से, और जिस फार्म पर प्लांट की ज़्यादा अधिकता होगी तो प्लांट भी आपको वहाँ से सस्ते मिल सकते हैं। अगर आपको मैच्योर प्लांट ना मिले कहीं से तो प्रोडक्शन का समय भी उस पर भी निर्धारित होता है। अगर आपके फील्ड में कम समय में प्रोडक्शन नहीं आता तो इसका कारण सिर्फ वैरायटी का सही ढंग से सिलेक्शन ना होना है, और प्लांटेशन पर भी डिपेंड करता है कि आपको पहले साल फ्रूट ना आए। यानी जब हम सितंबर माह में प्लांटेशन करते हैं तो उसमें जो रूट्स का समय होता है वो नीचे से ग्रो होती हैं रूट्स, और ऊपर प्लांट स्टॉप रहता है, यानी रेस्ट मोड में रहता है प्लांट। तो थ्री मंथ ये अपने नीचे से रूट डेवलप करता है और सेकंड मंथ थर्ड मंथ आते ही यानी फरवरी से मार्च में ये ग्रोथ पकड़ लेता है अपनी। तीन से चार मंथ यानी तीसरे, चौथे, पाँचवें, छठे और सातवें मंथ में ये फुल ग्रोथ करेगा और आठवें मंथ में ये स्टॉप होगा। फिर से आठवें नौवें मंथ में जाकर आपको फ्रूटिंग मिल सकती है। कुछ इक्का दुक्का प्लांट पर फ्रूटिंग मिल सकती है, लेकिन आने वाले समय में यानी अक्टूबर माह में यानी कि दसवें महीने में ये आपको पूरी फ्रूटिंग देगा। तो ग्यारहवें मंथ के मिडल में आपको हार्वेस्टिंग का मौका मिलेगा इस फ्रूट का। किसान भाइयों को मैं बार-बार सलाह देता हूँ कि आप वैरायटी का सिलेक्शन सही ढंग से करें। पूरा पूरा पैसा लगाया हुआ बर्बाद जाएगा अगर आपने वैरायटी का सिलेक्शन सही ढंग से ना किया। तो आपकी सबसे बेस्ट जो वैरायटी है वो सेम रेड वैरायटी को माना जाता है अब तक की, यानी 2022 के जो मैं वीडियो बना रहा हूँ उस समय से ये सबसे बेस्ट वैरायटी है siam red variety. Scene variety के नाम से भी जाना जाता है इसको। आप जिस भी किसान भाई से या कोई भी नर्सरी से अगर प्लांट लें तो कृपया प्लांट को देख लीजिए और अगर हो सके तो फार्म को विज़िट कीजिए, तभी प्लांट लें नर्सरी से। बहुत सारे धोखे हो रहे हैं फार्मर से, प्लांट कोई और वैरायटी का होता है और जो किसान को वैरायटी चाहिए तो वही कहकर वो सेल करते हैं नर्सरी वाले। उनको कोई लेना देना नहीं है कि किसान कैसा है कैसा नहीं, किसान को प्रॉफिट होगा या लॉस होगा। उनको अपने प्लांट को सेल करना है, किसी भी तरीके से करें। तो कृपया किसान भाई वैरायटी का सिलेक्शन सही ढंग से करें। मैं बार-बार हर अपनी वीडियो में एक ही बात को तवज्जो देता हूँ, तो आप वैरायटी का सिलेक्शन सही ढंग से करें, तभी फार्मर सक्सेस हो सकता है इस फार्मिंग में। अगर किसान को फ्रूट का साइज़ बढ़िया नहीं मिलेगा और क्वांटिटी भी अगर बढ़िया नहीं मिली अपने फार्म से, तो उसका जो फार्म पर खर्चा किया हुआ है वो पूरा का पूरा बर्बाद जाएगा। अगर हम हमारे फील्ड की बात करें तो इस बार हमारा पहली हार्वेस्टिंग में एवरेज फ्रूट साइज़ गया 480 ग्राम, आप वीडियो में देख सकते हैं। तो मैंने अपने फार्म से सबसे पाँच छोटे फ्रूट लिए हैं और पाँच सबसे बड़े फ्रूट लिए हैं। तो आप मेरे फार्म का एवरेज फ्रूट साइज़ देख सकते हैं, लगभग 480 केजी के लगभग
एवरेज फ्रूट साइज़ आया इस बार हमारे फील्ड से। किसान भाइयों से अनुरोध है, वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक करा कीजिए और shiva RDF चैनल का हिस्सा बनिए। और इसके साथ ही अगर आप व्हाट्सएप पर मेरे अकाउंट से लिंक होना चाहते हैं तो चैनल के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया हुआ है अपने व्हाट्सएप नंबर का, तो उस पर क्लिक करके आप व्हाट्सएप मेंबर का हिस्सा बन सकते हैं। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।